Hello everyone, welcome back to this channel Agri Examer. Today we will discuss most frequently asked question in agriculture exams. आज हम उन पंद्रह क्वेश्चंस की बात करेंगे जो बार बार घुमा फिरा कर agriculture exams में पूछे जाते हैं, चाहे वो एफ का पेपर हो या किसी भी agriculture exams का। तो इन पंद्रह क्वेश्चंस को जानने के लिए बने रहिए मेरे साथ वीडियो के अंत तक। So without any delay let's get started. सबसे पहला क्वेश्चन है, what is EC of alkaline soil. Alkaline soil जो होता है उसका ईसी क्या होता है? चार मिलीमोल सेंटीमीटर से कम, चार मिलीमोल सेंटीमीटर से ज़्यादा, पाँच से ज़्यादा या आठ से कम। तो जो सेलाइन सॉइल का होता है उसका ईसी तो चार मिलीमोल सेंटीमीटर से ज़्यादा होता है। इसके रिवर्स में जो चार मिलीमोल सेंटीमीटर से कम एल्कलाइन सॉइल का ईसी ज़्यादा होता है। तो right answer is first, four millimole centimetre. फिर सेकंड क्वेश्चन है, shallow depth consist of which of following. जो शैलो डेप्थ की मतलब होती है टिलेज वो कितने सेंटीमीटर पे होती है? पाँच से दस सेंटीमीटर, पंद्रह से तीस सेंटीमीटर, चार से छः सेंटीमीटर या डी बारह से अठारह सेंटीमीटर। तो नॉर्मली जो होता है शैलो डेप्थ से वो मतलब जो टिलेज होता है ये पाँच से दस सेंटीमीटर होता है। ये हमारा राइट आंसर है, पाँच से दस सेंटीमीटर। ये डेंसी हो जाता है डीप टिलेज। फिर थर्ड क्वेश्चन है, milk fever is a cow due to, मतलब जो मिल्क फीवर होता है काउ में वो किसके कारण होता है? तो सबसे पहली बात मैं आपको ये बता दूं कि जो मिल्क काउ होती हैं जो ज़्यादा दूध देती हैं उनमें होता है। आ, तो सबसे पहले ऑप्शन है deficiency of calcium, excess of boron, deficiency of potassium, deficiency of cobalt. तो नॉर्मली ये कैल्शियम के कारण होता है। कैल्शियम की डिफिशियंसी जब हो जाती है मिल्क काउ में तो मिल्क फीवर होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, power tiller is, power tiller क्या है? प्राइमरी इंप्लीमेंट, सेकेंडरी इंप्लीमेंट या हार्वेस्टिंग इंप्लीमेंट या रोटेटरी इंप्लीमेंट। तो प्राइमरी में तो यूज़ नहीं होता ना सेकेंडरी में यूज होता है, हार्वेस्टिंग इंप्लीमेंट में भी नहीं यूज होता, तो रोटेटरी इंप्लीमेंट ये हमारा राइट आंसर है, ये रोटेटरी इंप्लीमेंट। तो इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन है, which planting system having one tree at the centre. जैसे कि हमारा एक हमने ऑर्चर्ड लगा दिया तो ये हमारा स्क्वायर सिस्टम हो गया, और अगर हमने ऐसे लगाया है तो ये हमारा ट्रायंगुलर सिस्टम हो गया, और हेक्सागोनल में छः पौधे लगा। लेकिन अगर बीच में हम लगा रहे हैं तो ये क्यूनिकॉक्स होते हैं, जो मतलब जो टाइम बचता है ऑर्चर्ड को तैयार होने के पहले, उसके बीच में हम जब एक क्रॉप या कोई भी मतलब पौधा लगा देते हैं जो कि हमें एडिशनल इनकम दे, तो उसे हम क्यूनिकॉक्स ऑर्चर्ड कहते हैं। फिर है नेक्स्ट है zero tillage means absent. Zero tillage में क्या एब्सेंट होता है या जीरो टिलेज में क्या एब्सेंट होता है? तो सबसे पहले ऑप्शन में इसमें देखते हैं, प्राइमरी टिलेज, प्राइमरी टिलेज, सेकेंडरी टिलेज या इंटरकल्चर टिलेज। तो प्राइमरी टिलेज भी नहीं करते हैं इसमें, सेकेंडरी टिलेज भी। इसका मेन ऑब्जेक्टिव यही है, जीरो टिलेज इसलिए लाया गया था कि इसमें टिलेज नहीं करते। तो इसमें both primary and secondary tillage is absent. So right answer is a D, both primary and secondary tillage is. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है seedless variety of grapes. Grapes की सीडलेस वेराइटी क्या है? थॉमसन, ट्रायर, किनो। किनो तो नींबू से ही इसका टर्म है, नींबू से ही रिलेट करता है। थॉमसन, जी हाँ, थॉमसन हमारा सीडलेस वेराइटी है। ये सब क्वेश्चन ये नाबार्ड में भी पूछा गया था, तो Thompson is a right answer. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है when pH under 3.5, जब पीएच हमारा तो 3.5 के अंडर होता है तो उसे क्या कहते हैं? First option is a low acidic, high acidic, ultra acidic soil और डी अल्कलाइन सॉइल। तो लो एसिडिक सॉइल हमारा राइट आंसर होता है 3.5 के जब अंडर होता है। हाई एसिडिक में ये 5 के ऊपर तक होता है। फिर अल्ट्रा एसिडिक ये, तो हमारा राइट आंसर जो है ultra acidic, ultra acidic soil जो है 3.5 के अंडर होता है। तो हमारा राइट आंसर जो होगा वो अल्ट्रा एसिडिक सॉइल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ज्वाला इज वेराइटी ऑफ, तो ज्वाला किसकी वेराइटी है? ब्रिंजल, चिली, टोमेटो या पोटैटो। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ज्वाला एक लीफ कर्ल रेसिस्टेंट वेराइटी है चिली की, जो कि क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं, घुमा के पूछ लेता है कि लीफ कर्ल रेसिस्टेंट वेराइटी चिली की कौन सी है। तो चिली इसका राइट आंसर है, चिली इसका राइट आंसर है, लीफ कर्ल रेसिस्टेंट वेराइटी है, इससे आप याद कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है Depong method associate with, Depong method किससे एसोसिएट करता है? Rice, wheat, cowpea and pea. आप सबको पता है कि इन तीनों क्रॉप में, इन तीनों क्रॉप में हम नर्सरी का कोई वो नहीं होता, ऑब्जेक्ट नहीं होता, लेकिन राइस में हम नर्सरी करते हैं, तो इससे भी राइट आंसर निकल सकता है। तो राइस में वैसे डिपोंग मेथड करते हैं। अगर एक मीटर स्क्वायर में हमें लगाना है तो हमें एक पॉइंट किलोग्राम सीड की आवश्यकता पड़ती है इसके नर्सरी में, और इसी हम एक मीटर स्क्वायर से 200 मीटर स्क्वायर तक ट्रांसप्लांटिंग कर सकते हैं। और इससे जब डिपोंग मेथड से हम खेती करते हैं, कल्टीवेशन करते हैं, कल्टीवेट, तो हमें जो चार दिन पहले ही फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है olericulture relate to fruit का तो पोमोलॉजी होता है, वेजिटेबल क्रॉप्स, क्रॉप्स का तो एग्रोनॉमी होता है, ग्रासेस का एग्रोस्टोलॉजी, तो वेजिटेबल्स, वेजिटेबल जो है ये राइट आंसर है। ओलेरीकल्चर का स्टडी, ओलेरीकल्चर में स्टडी वेजिटेबल्स का कहते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है what is maximum temperature for wheat crop. Wheat crop के लिए मैक्सिमम टेम्परेचर क्या है? थर्टी सेल्सियस, सिक्स से seven Celsius, fifteen Celsius, twenty five Celsius. Normally thirty Celsius जाता नहीं है ठंड में, तो सिक्स पॉइंट ये तो जर्मिनेशन के लिए रिक्वायरमेंट है, फिफ्टीन भी नहीं है, फिफ्टीन भी कम हो जाता है। फिर ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर ये हमारा राइट आंसर है मैक्सिमम टेम्परेचर फॉर वीट।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, deficiency symptoms of which nutrient first appear on older leaves. जैसे कि हमारे पास एक क्रॉप है तो इसमें लीव्स होती हैं बॉटम पे, स्टार्टिंग पे, तो जो सबसे ऊपर होता है नाइट्रोजन, ऑप्शन सुन लीजिए, nitrogen, calcium, zinc and ferrous. मैं आपको बता दूं नाइट्रोजन सबसे ओल्डर लीव्स पे इसके सिम्टम्स होते हैं, बीच में फेरस का होता है और फिर टॉप पे अगर मान लीजिए बात करते हैं तो कैल्शियम का होता है और जिंक का दोनों तरफ होता है, मतलब ओल्डर लीव्स पे भी और न्यूली लीव्स पे भी जिंक का सिम्टम्स दिखाई देता है। तो राइट आंसर जो होगा हमारा वो नाइट्रोजन होगा, ए नाइट्रोजन। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है citrus cracking is due to. Citrus cracking ये नींबू में होता है, आप ये नोट कर लीजिएगा, नींबू में होता है। और मैग्नीशियम का वैसे कोई रोल नहीं होता इसमें, मतलब किसी भी पोमोलॉजी क्रॉप में। फिर नाइट्रोजन ये भी नहीं है, कैल्शियम तो नहीं है, बोरान, बोरान हमारा राइट आंसर है। नॉर्मली जितने भी हमारे हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स होते हैं जो कि मतलब फल के लिए यूज़ किए जाते हैं, उनमें बोरान की वजह से ही क्रैकिंग होगा, तो बोरान हमारा राइट आंसर होता है। Little leaf of apple due to, फिर लिटिल लीफ एप्पल, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ इसका एक बहुत सिंपल ट्रिक है कि जितने भी लिटिल लीफ के डिजीज़ होते हैं या डिसऑर्डर जो भी होता है वो जिंक के कारण ही होता है। जिंक के कारण ही सारे लिटिल लीफ का डिजीज़ होते हैं या जो भी होते हैं, जो भी आप पढ़ेंगे वो लिटिल लीफ में अगर पढ़ रहे हैं तो वो जिंक के कारण होता है। So that's all for today's videos. ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल एग्री एग्जामर को and do not forget to like and हमें कमेंट करके बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much.